हेलो दोस्तों, मेरा नाम Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. TGT PGT 2021 परीक्षा केंद्र को लेकर बहुत सारा कन्फ्यूज़न है सभी छात्रों के बीच में। अभी भी बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिनकी मांग है कि परीक्षा सिर्फ और सिर्फ मंडल मुख्यालयों पर ही कराई जाए। इसके पहले भी युवा मंच ने काफ़ी मजबूती के साथ ये मांग रखी थी और अभी भी वो लगातार अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। एक बड़े आंदोलन का भी उन्होंने चेतावनी दिया है। उन्होंने कहा है कि परीक्षा सिर्फ और सिर्फ मुख्यालयों पर हो और अगर आप ज़िलों में परीक्षा करा रहे हैं तो फिर उन विद्यालयों को परीक्षा केंद्र कतई ना बनाया जाए जहां पर तदर्थ शिक्षक कार्यरत हैं। साथ ही साथ ऐसे ज़िलों में भी परीक्षा केंद्र ना बनाया जाए जहां पर तदर्थ शिक्षकों की संख्या ज़्यादा है। लेकिन चयन बोर्ड ने किसी का नहीं सुना और सभी पचहत्तर ज़िलों में विद्यालयों में बन चुके हैं परीक्षा केंद्र। अब दोस्तों इसी बीच में प्रतियोगी मोर्चा के संयोजक विकी खान ने भी ऐलान किया है कि वो सभी ज़िलों में होने वाली परीक्षाओं का कड़ा विरोध कर रहे हैं और उनकी पूरी कोशिश यही है कि परीक्षा सिर्फ और सिर्फ मंडल मुख्यालयों पर हो। और इसी के संबंध में वो 20 जुलाई को जा रहे हैं लखनऊ और मुलाकात होगी उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा जी से। इसके बारे में वो बातचीत करेंगे, ज्ञापन सौंपेंगे कि सभी ज़िलों में अगर परीक्षाएं होती हैं, छोटे-छोटे शहरों में, गांव में, कस्बों में अगर ये एग्ज़ाम होगा तो पेपर आउट होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा रहेंगे। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए एक और ज़रूरी सूचना, गवर्नमेंट जॉब की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए, साथ ही साथ TGT PGT के एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए फास्ट अपडेट डॉट इन की जो वेबसाइट है ये आपकी काफ़ी हेल्प करेगी। यहाँ पर आकर आप अपने TGT PGT की जो भी लेटेस्ट अपडेट है वो चेकआउट कर सकते हैं और एडमिट कार्ड भी आप यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जब मंडलों से पेपर आउट हो जा रहे हैं, बड़े-बड़े शहरों से पेपर आउट हो जा रहे हैं, तो जब तो जब छोटे-छोटे शहरों और गाँव में परीक्षा होगी तो बहुत ही ज़्यादा चांस रहेगा कि पेपर बाहर चला जाए या फिर कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ गड़बड़ी ज़रूर हो जाएगी। शिक्षा माफिया जो हैं वो ज़्यादा एक्टिवेट हो जाते हैं जब गांव में, शहरों में परीक्षाएं होने लगती हैं। तदर्थ शिक्षक भी बिल्कुल एक्टिवेट हैं, सेटिंग करने की वो कोशिश लगातार कर रहे हैं। क्योंकि तदर्थ शिक्षकों के ये जीवन मरण का सवाल है, अगर वो इस परीक्षा में फेल हो जाएंगे तो नौकरी हाथ से चली जाएगी। काफ़ी समय से वो नौकरी कर रहे हैं, बढ़िया पैसा कमा रहे थे। और इस परीक्षा में दोस्तों स्पेशली टीजीटी में कोई इंटरव्यू नहीं है, सिर्फ एक दिन की परीक्षा है। किसी तरह से कुछ अगर सेटिंग चल गई तो फिर नौकरी उनके हाथ में आ जाएगी। बहुत सारे छात्र ये कह रहे हैं कि बीएड की प्रवेश परीक्षा भी तो सभी ज़िलों में हो रही है, यूपी टेट भी तो सभी ज़िलों में होता है। तो बीएड की प्रवेश परीक्षा दोस्तों वो अलग चीज़ है, वहाँ पर कोई गड़बड़ी कर भी लेगा तो क्या पाएगा, उसको एक अच्छा कॉलेज मिल जाएगा, लेकिन वहाँ पर उसको दो साल तो बीएड करना ही पड़ेगा, फिर यूपी टेट देना ही पड़ेगा, फिर शिक्षक भर्ती की परीक्षा देनी ही पड़ेगी। तो वहाँ पर गड़बड़ी होने के चांसेस काफ़ी कम रहते हैं। लोग कोशिश भी नहीं करते हैं, अगर कर भी लेते हैं तो बहुत ज़्यादा कोई इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। प्रवेश परीक्षा में गड़बड़ी करेंगे, सेमेस्टर में बैक लगेगा, तो वहाँ की बात अलग है। उसी के साथ साथ यूपी टेट के बाद भी कोई नौकरी तो मिलनी नहीं है।
यूपी टेट के बाद फिर सुपर टेट होना है, वहाँ पर भी एकेडमिक वगैरह काफ़ी चीज़ें हैं। लेकिन TGT PGT की जो परीक्षा है यहाँ पर दोस्तों टीजीटी में सिर्फ और सिर्फ वन डे का एग्ज़ाम है। पहली बार ऐसा हो रहा है जब इंटरव्यू नहीं हो रहा है और एक बार सेटिंग अगर इन तदर्थ शिक्षकों ने या किसी ने भी, ऐसा नहीं है कि सिर्फ तदर्थ शिक्षक, सामान्य कोई अभ्यर्थी हमारे आप जैसा भी कोशिश कर सकता है सेटिंगबाजी करने का, लेकिन तदर्थ शिक्षक मजबूत हैं, उनके पास पैसा है, उनके पास धन है, उनके पास जुगाड़ है, तो वो कोशिश ज़्यादा करेंगे गड़बड़ी करने का। तो आप लोग बताइए कमेंट करके कि आप क्या चाहते हैं, परीक्षा जिस तरह से चयन बोर्ड करा रहा है सभी ज़िलों में वैसे ही हो जाए तय समय पर, या फिर इसमें अभी बदलाव हो और मुख्यालयों पर परीक्षा कराई जाए। इसके लिए एक आध हफ्ते अगर परीक्षा आगे भी बढ़ जाए तो क्या आप इससे संतुष्ट हैं? अभी तो काफ़ी समय है, चयन बोर्ड चाहे तो तय समय पर ही मुख्यालयों में परीक्षा करा सकता है। तो आप लोग अपनी वैल्यूएबल फीडबैक को कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। युवा मंच की तरफ से ये भी कहा गया है कि अगर चयन बोर्ड ने हमारी मांग नहीं मानी तो हम कोर्ट का भी सहारा ले सकते हैं। जब बात हुई छात्रों की माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के अध्यक्ष साहब से फ़ोन पर, तो उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है इकतीस अक्टूबर तक इस भर्ती को कंप्लीट करने के लिए, हम भर्ती को जल्द से जल्द कंप्लीट करना चाहते हैं, इसीलिए सभी जिलों में परीक्षाएं हो रही हैं। तो विकी खान जी की मुलाकात जल्द ही अध्यक्ष साहब से भी होगी, चूँकि अभी वो चयन बोर्ड में अवेलेबल नहीं है, जैसे ही वो आते हैं उनसे भी मुलाकात होगी। और विकी खान जी का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं कहा है कि आप सभी जिलों में परीक्षा कराइए, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि इकतीस अक्टूबर तक भर्ती कंप्लीट हो जाए, और अगर आप चाहते हैं कि ये भर्ती इकतीस अक्टूबर तक कंप्लीट हो जाए तो परीक्षा आप सिर्फ मुख्यालयों पर ही कराइए, क्योंकि अगर सभी जिलों में परीक्षा हुई तो पेपर कहीं ना कहीं से आउट होगा, फिर मामला बढ़ेगा, कोर्ट में जाएगा, जांच होगी और ये भर्ती इकतीस अक्टूबर तक नहीं कंप्लीट हो पाएगी, ये बढ़ जाएगी आगे। तो अगर आप ईमानदारी से यही चाहते हैं कि भर्ती समय से पूरी हो जाए तो सिर्फ मंडलों पर ही परीक्षा कराई जाए। बाकी अब देखना होगा इसमें आगे क्या होता है, उप मुख्यमंत्री जी से क्या बातचीत होती है, क्या उनके द्वारा आश्वासन दिया जाता है, चयन बोर्ड के अध्यक्ष साहब क्या कहते हैं, छात्रों की मांग अभी आगे इसमें कितनी तेज़ होती है, क्योंकि इसमें एक और यही डर है अगर एक बार फिर से एग्ज़ाम सेंटर बदला तो हो सकता है परीक्षा आगे बढ़े, और ये भी काफ़ी खतरे की बात होगी क्योंकि परीक्षा आगे बढ़ने से भर्ती लटक भी सकती है। तो आप लोग अपनी राय दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। बाकी मैंने सारी चीज़ें आपको बता ही दी जो करंट सिचुएशन है। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thanks for watching.